Back to Official Akhtar Raheman Sir YouTube channel. एक नए वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत वेलकम है। हमने अब से थोड़ी देर पहले आपको औरंगाबाद हाईकोर्ट का जो है जजमेंट का जो भी मतलब आदेश है वो बताया था, और जिस तरह की जिस तरह से औरंगाबाद हाईकोर्ट की तरफ से उन बच्चों को राहत मिली है जो बच्चे टीईटी गैर प्रकार की लिस्ट में शामिल थे 2018 हो या 2019, और जो बच्चे Ctet पास थे उनको औरंगाबाद हाईकोर्ट ने पवित्र पोर्टल की रजिस्ट्रेशन की परमिशन दे दी है। इसी तरीके से अब बात करते हैं हम नागपूर हाईकोर्ट में जो प्रकरण चल रहा था उसकी, क्योंकि नागपुर हाईकोर्ट का जो आदेश था वो अभी तक फ़िलहाल नहीं आया था, लेकिन अब नागपुर हाईकोर्ट की तरफ से भी जो है इन बच्चों को हरी झंडी दे दी गई है। इस तरीके से आप समझ सकते हो। तो नागपुर हाईकोर्ट में किस तरीके से चीज़ें बताई गई है इस वीडियो में हम तफसील से उसकी इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो आसानी से मिल पाए। और अगर आप इस कोर्ट के आदेश को हासिल करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना है, वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएंगी। तो हम डायरेक्ट आपको पूरा जजमेंट ना बढ़ाते हुए आपको जो चीज़ें हुई है वो सारांश में हम आपको बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो जल्दी जल्दी मैं आपको तमाम चीज़ें यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर वकील साहब के नाम देख रहे हैं, हमारे फेमस वकील है राम करोड़े साहब, तो यही है यहाँ पर। और जो कोरम थे वो उनका नाम भी आप जानते हैं, ठीक है। तो इन लोगों से आप पहले से वाकिफ़ है। हम इसमें कोर्ट में क्या हुआ हम ये आपको बता देते हैं। देखिए कोर्ट में कुछ इस तरीके से चीज़ें बताई गई है कि पहली बात तो रेफरेंस लिया गया है यहाँ पर औरंगाबाद हाई कोर्ट के जजमेंट का। मतलब औरंगाबाद में जिस तरीके से कल हेयरिंग हुई थी, जिस तरीके से सुनवाई हुई, और औरंगाबाद हाई कोर्ट ने जिस तरीके से कहा कि ये बच्चे जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं पवित्र पोर्टल पर अगर वो Ctet पास है तो। यहाँ पर हम सिर्फ बात कर रहे हैं Ctet पास होने वाले बच्चों की, क्योंकि नागपुर हाईकोर्ट की अपडेट भी आपको देनी ज़रूरी थी। तो ठीक है, औरंगाबाद का रेफरेंस लेते हुए नागपुर हाईकोर्ट ने भी यह यही कहा है कि हमने उधर ध्यान देते हुए जिस तरीके से सेम मामला अगर औरंगाबाद हाईकोर्ट में तो नागपुर हाईकोर्ट में भी उसी तरीके से इन बच्चों को, जिसको हम कहेंगे तात्पुरता जो है दिलासा दिया गया है। मतलब ये बच्चे जो है ये तात्पुरता जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। फाइनल केस की जो है अभी सुनवाई होनी बाकी है, तब तक जो है इनको रजिस्ट्रेशन का मौका दिया जाए पवित्र पोर्टल पे। इस तरीके से नागपुर हाईकोर्ट की तरफ से भी एक अपना आदेश आया है। ये पीडीएफ आप जो, आप जो देख रहे हैं आपके सामने, ये उसी की <laughs> प्रिंट है, ठीक है। तो मतलब नागपुर हाईकोर्ट का ये कहना है कि जो बच्चे Ctet पास है और जो बच्चे टीईटी की गैर प्रकार में शामिल थे 2018 और 19 में, वो बच्चे जो है पवित्र पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं तात्पुर स्वरूपात हम जिसको कहेंगे, मतलब टेम्पररी हम जिसको कहेंगे, क्योंकि फाइनल जजमेंट आना अभी बाकी है। और नागपुर हाईकोर्ट ने ये जो रेफरेंस दिया है वो औरंगाबाद हाईकोर्ट का दिया है कि जिस तरीके से औरंगाबाद हाईकोर्ट ने अपना जजमेंट सुनाया है उसी तरीके से हम भी अपना जजमेंट देते हैं, ठीक है। तो यही एक छोटी सी अपडेट आपको देनी थी।
नागपुर हाईकोर्ट के ताल्लुक से और इससे जुड़ी हुई कोई भी अपडेट आती है। फ़िलहाल अभी मैं एक बार फिर से आपको यही बताऊंगा कि तमाम चीज़ें जो हो रही है वो सिर्फ याचिकाकर्ताओं के लिए हो रही है। जिन जिन लोगों ने अपनी याचिका डाली थी उन उन लोगों को जो है कोर्ट की तरफ से राहत मिल रही है, वो चाहे नागपुर हो या फिर औरंगाबाद हो। और इससे जुड़ी भी कोई और अपडेट आती है तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमसे जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी बेहतर अपडेट के साथ।